हेलो फ्रेंड्स वालकम टू माई चैनल आज इस वीडियो में हम इलेक्ट्रिक चार्ज और फेल्ड्स के कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे और इस साथ ही साथ इसका रिविजन करेंगे फ्रेंड्स इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें क्योंकि हमारे चैनल पर क्लास 12 के लिए इंपोर्टेंट नोड्स और जो इंपोर्टेंट कोस्चेंस रहेंगे बोर्स के पॉइंट और जितने भी नुम नाले बस हमारे चैनल पर बने रहे हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसमें बेसे क्लिए हम लोग बस कुछ important points के बारे में बात करेंगे जो की electric charge and fields के रहेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं जो पहला point हो देखे like charge and unlike charge charges like charge repel and unlike charge attract each other आप जो conductor क्या होता इंसलेटर क्या आता उसके बारे में पढ़ लिजेगा Quantization of electric charge क्या होते हैं इसके बारे में पढ़ लिजेगा addition of electric charges additive charges मतलब जो charges होते हैं वो add होते हैं superposition होता है उसका देख लिजेगा conservation of electric charges क्या होते हैं the total charges of an isolated system रिमेन अंचार्ज विद टाइम अब सूपर पोजीशन प्रिस्पल क्या होता है इस प्रॉपर्टी ओफ फोर्सेश विट विच टू चार्ट और रिपेल इच अदर और नॉट भी अफेक्टे बाई प्रेजेंस ऑफ थर्ड अडिशनल चार्ज अब देखें यह जो कोशन था इसका क्या की एक ठोब डेरिवेशन भी है अगर आपको प्रॉब्लम का डेरिवेशन में तो आप कमेंट में बता देएका डेरिवेशन भी आजएगा यह क्या है बेसिकली यह पूरे वीडियो में आपका क्यूट रिवीजन कराया जाएगा जैसे कि एक्जाम देने पहले आप इस वीडियो को पांच मेंट में देखके पूरा समझ सकते जो में में पॉइंट है इसलिए इस वीडियो में हम डेरिवेशन नहीं करा सकते हैं इसका यह बेसिक जो में फॉर्मला है इस बस वीडियो में आपको में में जो फॉर्मला है वही मिलेंगा जो बेसिक प्लेइन एट डिश्टेंस आप फॉर्म सेंटर अब यह सब जो इंपोर्टेंट टॉपिक्स यह तो आपकी बोर्ट के लिए इंपोर्टेंट और साथ ही साथ जो जेए मेंस का पेपर देगा उसके लिए इस पर जरूर कोशन बनने का चांस रहता है इसको आप ध्यान से देख लिएगा और अगर इसका आपको डेरिवेशन में प्रॉब्लम होगा तो इस वीडियो में कमेंट कर दिएगा नेक्स्ट डे आपके लिए इस पर डेरिवेशन भी हो जाएगा यह बस बेसिकली बस क्यों कुक रिविजन है तो इसलिए फटाक फटा इलेक्टिक फ्लक्स क्या होता उसके बारे में समझा गया है कि जो फ्लक्स पॉश्टिव रेगा तब अगर थीटा के वैलवेए बाए तू से बढ़ी होती है अब गोस्ट लाग्स बढ़ने के सपहला आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स समझ लिजेगा उस के बाAD गोस्ट लॉ में रिवीजन की वीडियो है तो यह बस आपका रिवीजन करने के लिए इसमें बस बेसिकली जो most important point रहेंगे वो बताया गया अब जैसे जो डार्क हैटिंग में है वो उसके ज्यादा ध्यान जाए जैसे electric field due to due to an infinity long state wire of uniform linear charge density इसका क्या इस फिल्ड ए अलांग और आउटवर्ड नॉर्मल टुड़ा सर्फिस जीरो तो यह सब देख लिए यह क्या कि बेसिकली जो most important points वीडियो में बस वही कबर किये गया है अगर आपको इस अगर इलेक्टिव चार्स एंड फिल्ड्स में अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स कर दिएगा उस पर वीडियो बन जाएगे यह क्या आगे अब टाइम आपके पास कम बचा इसलिए अब बस आपके लिए सौट सौट वीडियो हर एक चैप्टर का बना रहे हैं जिसमें कि बस जो मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक रहेंगे उनको बस बताये जाएंगे आप मेरे चैनल पर बने रहेगा आपको क्लाश टॉइल के हर एक इंपोर्टन चीज मिलेंगे तो थैंक्यू